हेलो एवरीवन, स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जोप में DPSC Teacher Vacancy का नया नोटिफिकेशन जिसमें सभी विश्यों में वेकेंसी आई है PZT, TZT, PRT इसके अलावा जो है आर्ट टीचर की भी वेकेंसी है Accountant की है, Hostel Warden की वेकेंसी है, Special Teacher की भी वेकेंसी है Special Teacher की जो सैलरी है, नोटिफिकेशन में आपको दिखेगी सैलरी 6,00,00 पर एनम दिखाई गई है, ठीक है? यानि 6,00,00 जो है आपको सालाना इसमें सैलरी मिलने वाली है Special Teacher को और graduate या post graduate इसमें होना होगा बाकि PZT, TZT, PRT की TPS में सैलरी क्या रहती है, आप सब भी जानते है PRT की जो सैलरी है, वो 32,000 या 33,000 तक लगबग रहती है PZT Teachers की जो सैलरी है, वो 70,000 तक मिलती है ठीक है? अब चलिए देख लेते हैं, notification जिसमें सब्जेक्ट हम देखेंगे, क्योंकि काफी सब्जेक्ट की वेकेंसी है PZT में ही जो है, दस सब्जेक्ट की वेकेंसी आई हुई है कोई application fees नहीं देनी है, apply जो है, वो सभी राज्यो के candidate कर सकते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले जो है, special teacher की वेकेंसी को ही देखें इसमें केवल graduation या post graduation आपकी होनी चाहिए, IIT से या फिर इसी तरीके के similar level of institution से आपने graduation या post graduation की है salary क्या देंगे, तो 6 lakh per annum, minimum salary, minimum salary है यह along with other perks, इसके साथ और भी सुविधाएं रहेंगी अब PZT में subject देखें, English, History, Political Science, geography, economics, accountancy, biology, physics और chemistry की वेकेंसी है ठीके, अपना subject देख लिए, अगर आपका subject है तो जरूर apply करना है आपको कोई fees नहीं देनी है, और salary काफी अच्छी DPS में दी जाती है सबसे बड़ी बात, यहाँ कोई experience नहीं मांगा जा रहा है, किसी भी teaching post के लिए ठीके, ध्यान दे, कोई नहीं अनवब मांगा जा रहा, fresher, बिल्कुल इसमें eligible है trained graduate teachers में English, Hindi, Maths, History, यह civics, geography, Sanskrit और music वेकेंसी है, और साथ में जो है, tat या c-tat भी नहीं, बिल्कुल मांगा जा रहा कोई teaching training आपकी हो, तो आप इन post के लिए apply कर सकते हैं, TZT में जैसे BA वाले apply कर सकते हैं, PZT में master degree के साथ में BA वाले apply कर सकते हैं और PRT के लिए आपके पास primary level का degree diploma हो, 12th के साथ में या graduation के साथ में PRT में English, Hindi, Maths, EBS, Computer Science, Counselor, Arts and Dance की वेकेंसी है, काफी वेकेंसी है R teacher में bachelor degree fine art में केवल होनी चाहिए, accountant में bachelor degree commerce में हो, इसमें अन्वर्व जरूर मांग रहे हैं accountant की वेकेंसी में, accounting में अन्वर्व 5 साल का, marketing executive में MBA वाले apply कर सकते हैं, इसमें 5 साल का अन्वर्व है जैसे मैंने आपको बताया कि teaching की जो post-s में कोई अन्वर्व नहीं मांग रहे हैं food in charge for school mass, इसमें degree diploma आपका hostel management में या catering में हो hostel warden के लिए अन्वर्व बिल्कुल मांग रहे हैं, 7 साल का अन्वर्व, graduation या post-graduation आपने की हो 7 साल का working आपका hostel warden में रहा हो cook की vacancy है, certificate होना चाहिए, secretary to principal, graduation या post-graduation के साथ में इसी post में आपका 5 साल का अनुभव ठीक है, तो PRT, TZT, PZT, special teacher के लिए कोई भी जो है experience नहीं मांग रहे है wise principal के लिए experience चाहिए है, 15 साल का self-motivate, goal-oriented, experienced academician with necessary qualification तो B.Ed, M.Ed और साथ में 15 साल का आपके पास administrative experience होना चाहिए एक बार DPS बागलपूर की official website पर जैसे ही आप आते है, तो यहाँ पर vacancies DPS बागलपूर इस पर अगर आप click करेंगे, तो यह vacancies 2023-2024 के लिए है, यह पुराना है अभी फिलाल इन्हों ने जो विग्यापन जारी किया है, newspaper में किया है, ठीक है, यहाँ पर नहीं डाला है तो confused नहीं होना है कि official website पर तो 2023-2024 का है, अभी फिलाल 2024-2025 के लिए विग्यापन जारी हुआ है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर last date है, 28 February 2023 इसको आप नहीं देखेंगे, आपको यहाँ क्या करना है, last में जो है application form दिया है, इसे आप download करना है, ठीक है, इसे आप download कर लेंगे दुबारा से आप लोगों को बता देती हूँ, कि official website पर पुराना notification है, उस पर ध्यान नहीं देना है आपको नया notification मैंने आप लोगों को newspaper की cutting जो है, उसमें बता दिया है, कौन-कौन से post में, कौन-कौन से subject की vacancy है कैसे apply करना है, अभी देखेंगे हम, यह इस तरीके से यहाँ पर जो है, name, subject, applied for, और किस post के लिए, यह आप कर लेंगे और यह रहा application form, ठीक है, इस पर आप लोगों को भेज देना है, email address दिया है, jobs4u at the rate dpsbagalpur.com ठीक है, बस इतना ही करना है, fees बिलकुल भी deposit नहीं करनी है, किसी भी तरीके से, 7 days of publication of the advertisement 18 सितंबर को newspaper में publish हुआ है, आगे के 7 दिनों तक जो है, आप लोग apply कर सकते हैं, ठीक है, तो सब भी apply करिएगा जिनका subject है, जिन भी post के लिए आप apply करने के इच्छुक है, क्योंकि teaching के लिए यहां पर PRT, TGT, PGT में कोई unverb नहीं मांग रहे हैं, dps में बिलकुल unverb मांगते हैं, बट इसमें नहीं मांगा जा रहा है, और कोई fees नहीं है, तो बिलकुल apply कर सकते हैं, मिलेंगी next वीडियो म कि अ कर दिए खुब है।